बहुत बहुत बदाईयों आपको पारो बहन आपकी बहु मा बनने बालियें और वो भी एक दो बच्चों की नहीं पूरे बारा बच्चों की मा बनने बालिये आपकी बहु अब आप जल्दी से अपना मुमीटा करो और सबका मुमीटा करवाओ मुझे पता था मेरी बहु जरूर मा बनेगी और हमारे घर में भी बच्चे होंगे मैं सब का मुँ मीटा जरूर करवाऊंगी रानु चिडिया की साधी को हुए कापी साल बीट गयते पर अभी तक उसके पास संतान नहीं थी रानु चिडिया के परिबार में उसकी सास पारो और उसका पती आकास रहता था रानु की सास बहुत अच्ची थी वो अपनी बहु को कभी भी ये महसूस नहीं होने देती थी कि उसका बच्चा नहीं है वो उसे बहुत तसली देती थी और उसका बहुत ध्यान भी रखती थी एक दिन रानु अपनी सास से कहती है मा जी अब तो इतना समय बीत गया है पर हमारे घर अभी तक बच्चा नहीं आया है बच्चे के बिना हमारा घर कितना सूना सूना लगता है रानू ये तुम कैसी बाते कर रही हो हमारा घर सूना सूना कहा है हमारे घर में सारी रोनक तो तुमारे दम से है और तुम देखना एक दिन ऐसा होगा जब हमारे घर भी बच्चे होंगे और वो हमसे समाले नहीं समलेंगे रानु च्डिया की सास की यही सब बाते थी जिससे रानु च्डिया को होसला होता था रानु के पड़ोस में एक गोरी का भी भी रहती थी जो की बैसे तो रानु की सहेली थी पर वो इस बात से मनीमन बहुत खुसोती है की रानु के बच्चे नहीं हो रहे हैं वो उससे कहती है रानु मेरी सहेली अभी तक तुमारे कोई भी बच्चा नहीं हुआ है कहीं ऐसा ना हो कि तुमारी सास तुमारे पती की दूसरी साधी कर दे क्योंकि तुमने अभी तक उससे बच्चा नहीं दिया है न नई नई गोरी मेरी सहीली मेरी सास ऐसी नई है वो ऐसा कभी नहीं करेंगी बल्कि वो तो मुझे होसला देती है कि तु चिंता मत कर हमारे घर भी एक नएक दिन बच्चा जरूर आएगा तो वो ऐसा कैसे कर सकती है मेरे साथ वो कभी नहीं करेंगी मुझे उन पर पूरा बिस्बास है बो सब तो ठीक है सहेली पर तुम जरा ध्यान से रहना कहीं ऐसा नहों कि तुमारी सास तुमारे पीट पीचे छुरी खौप दे वो गोरी को भी चिडिया से ऐसे बाते कर रही थी पीछे बैटी उसकी सास सारी बाते सुन लेती है तो वो गोरी से कहती है गोरी मेरी बहु तुमारी बातों में कभी नहीं आएगी तुम उसे चाहें कितना भी भड़कालो आरे मैं उसे अपनी बेटी की तरह मानती हूँ तो मैं अपनी बेटी के साथ ऐसा भला क्यों करूंगी और वैसे भी तुम उसका छोड़ो अपना बताओ तुम तो खुद अपनी सास को छोड़कर दूसरे दिन अपने पती के साथ नया गोंसला बना कर रहने लगी अपना पतानी दूसरों से ऐसी बाते करती हो मा जी तुम यहां से घर चलो मैं इस कवी की बाते ऐसे नहीं सुन सकती यह कहकर वो रानू अपनी सास को लेकर वहां से चली जाती है तब वो गोरी को भी कहती है इन सास बहु की जोड़ी पूरे जंगल में सबसे अनौकी जोड़ी है फिर ऐसे ही दिन गुचरते जाती है एक दिन रानू चिड़ी जब खाना बना रही थी तो उसे अच्चानक से चक्कर आ जाती है और वो नीचे गिर जाती है तब उसकी सास कहती है बेटा बेटा देख तो ये अच्छानक से रानू बहु को क्या हो गया चल जल्दी से इसे डॉक्टर के पास लेकर चलती है हॉस्पिटल में जब इसका चेक अब होगा तो अच्छे से पता चल जाएगा नई नई मा मुझे कुछ ने उगा है मैं ठीक हो बस थोड़ा से चक्करी तो आगया है ठीक हो जाऊंगी अभी मैं कहीं जाने की कोई जरुवत नहीं है बहु मैं ऐसे परिशन कैसे नहूं अरे तुझे पहली बार ऐसे चक्कर आएए आज तक तो कभी नहीं आए बेटा तु जल्दी से से होस्पिरल ले कर जल अपनी मा की ये बा सुनकर आकास्टड़ा जल्दी से रानू को होस्पिरल ले कर जाता है जब वहाँ बुलबुल डाक्टर रानू का चेक अप करती है तो वो उनसे कहती है बधाईयों आप सबको आपकी बहु मा बनने बाली है बुलबुल डॉक्टर के मुँसे ये सुनते ही उनकी खुशी का ठिकाना नहीं रहता वो तो बहुत खुश होते हैं तब वो रानु की सास कहती है देखा मैंना कहती थी की हमारे घर भी बच्चा जरूर आएगा एक नएक दिन हमारी बहु मा जरूर बनेगी और देखो अब वो हमारा सपना जल्दी पूरा होने बाला है मा जी ये सब आपकी दुवाओं की बच्चे से हुआ है बेटा अब तु अपनी बहु का बहुत जादा ध्यान रखा करना इसके लिए रोजाना ताजी ताजी फल लेकर आये करना मैं अपनी बहु को अपने हाथों से जूस बना कर पिलाया करूंगी और इसका बहुत ध्यान रखूंगी ताकि बच्चा हमारा अच्चा पैदा हो खूं मोटा ताजी हो ऐसे ही दिन गुजरते जाते हैं एक दिन चिडिया के पेट में बहुत तेज दर्द होता है तो वो कहती है मा मेरे पेट में तो बहुत तेज दर्द हो रहा है मा मुझे जल्दी से डॉक्टर के पास ले कर चलो रानू बेटी अभी तो अंडा बाहर आने का समय नहीं आया फिर ये दर्द कैसे सुरू होने लगा ये कहकर रानू की सास और उसका पती दोनों उसे हस्पिटल ले कर आती है जब बुलबुल डॉक्टर उसका अच्छे से चैक अप करती है तो वो कहती है आपको परिशान होने की कोई जरूत नहीं है आपकी बहु ठीक है वो क्या है ना आपकी बहु के पेट में पूरे बारा अंडे है इसलिए इसके थोड़ा दर्द हो रहा है लेकिन आप इसका पहले से ज़्यादा ध्यान रखना भगबान आपका लाग लाग सुकर है जो आपने एकी बार में हमें इतनी सारी खुसियां दे दी एकी बार में हमारा घर भड़ दिया फिर उसके बाद रानू होस्पिटल से घर आ जाती है और तब उसकी सास उससे कहती है रानू बेटी अब तुमें कोई भी घर का काम नहीं करना है बस आराम करना और अपना ध्यान रखना मैं अभी पूरे जंगल में मिठाई बाट कर आती हूं आकिर हमारे घर इतनी सारी खुसियां जो आने बाली है ये कहकर रानू की सास जंगल में मिठाई लेकर निकल जाती है वो सबको मिठाई खिलाती है और सबको बताती है कि उसके घर में पूरे बारा बच्चे आने बाले हैं फिर वो गोरी के घर भी मिठाई लेकर आती है येलो कव्वी मिठाई खाओ और अपना मू मिठा करो, मेरी बहु माँ बनने बाली है और उसके पूरे बारा बच्चे होने बाले हैं। रानू की सास मिठाई दे कर वहां से चली जाती हैं। गोरी कवी को तो बिल्कुल भी खुसी नहीं हुई थी कि रानू मा बनने बाली है और वो कहती है ये ऐसा कैसे हो सकता है पहले तो चड़िया के बच्चे होने रहते और अब हुए तो एकदम से बारा बच्चे मैं ऐसा नहीं होने दूँगी मैं कली चड़िया के घर जाऊंगी वो गोरी कवी ऐसा सोच रही थी फिर अगले दिन वो चड़िया के घर आती है और उससे कहती है रानू मेरी सहेली तुम मेरी बहुत अच्ची सहेली हो इसलिए मुझे तो तुम पर दया आ रही है तुम ऐसा करो सिर्फ दोई अंडे रखो और बाकी दस अंडे गिरा दो आकिर तुम इतने सारे बच्चों का ध्यान एक साथ कैसे रखोगी तुम तो अकेली हो ना कैसे पालोगी इतने बच्चों को अरे काली कवी तुम फिर आ गई मेरे घर पर मैंने मना कियाता न कि मेरी बहु को मत भढ़ काया करो चलो तुम जाओ यहाँ से और तुम देख ना हम कैसे अपने बारों बच्चों की देख भाल करेंगे और ने अच्छे से पालेंगे वो गोरी कवी तो तुरंत वहां से चली जाती है तब रानू कहती है मा अम मैं इस कवी से दोस्ती नहीं रखूंगी मैं इसे नहीं मानूंगी अब अपनी सहेली क्योंकि अम मुझे पता चल गया है कि ये कवी मेरी खुशियों से कितना जलती है ये नहीं चाहाती कि मैं खुश रहूं वो बताओ मेरे अंडों को गिराने की बात कर रही थी वो सब तो मैं कभी सोच भी नहीं सकती हूं ऐसे ही कुछ दिन बीत जाते हैं और रानुच्डिया के घर में पूरे बारा बच्चे आ जाते हैं उन बारा बच्चो को देख कर तो वो सब बहुत खुश थे और उनकी घर में बच्चो की फूल कारिया गोज नहीं थी इस तरह वो सब भी अपने बच्चो के साथ खुशी खुशी रहने लगते हैं बच्चो तुम यहीं पर रहना मैं तुमारे लिए भोजन लेने जा रही हूँ और अगर कोई भी आये तो तुम दर्वाजा मत कोलना ये कहकर रानुच्डिया भोजन लेने चली जाती है जब मेरे बच्चे से खाएंगे तो खुशो जाएंगे ये कहकर रानुच्डिया उस भोजन को उठानी बाली थी तब ये उसके उपर एक चाल गिरता है जिसमें वो फस जाती है तब सामने बैटी एक चील कहती है चलो ये च्डिया मेरे चाल मैं तो फस गई अब मैं जल्दी से जाकर इसे खा लेती हूँ कहीं ऐसा नहों कि ये जाल काड़ कर वहां से भाग जाए चील्दी चील्दी आप ऐसा मत करो मुझे मत खाना मेरे घर पर चोटे चोटे बच्चे हैं वो मेरे इंतिजार कर रहे होंगे प्लीस मुझे मत माईना लेकिन चील्दी तो रानू की एक बात नहीं सुनती है और उसे मार कर खा जाती है वहीं दूसरी तरप रानू के बच्चे तो उसका बेसवरी से इंतिजार कर रहे थे भाया कितनी देर हो गई ममा घर का वाएंगी वो अब तक घर आएं क्यो नहीं है गुडिया हम थोड़ी देर और इंतिजार कर लेते हैं ममा बस अभी आती होंगी सुबा से साम हो जाती है लेकिन रानू अभी घर पर नहीं आई थी उसके बच्चे तो अपनी ममा को पुकार रहेते और उसका इंतिजार कर रहेते वो रो रहेते तब ही वहां से एक चिडिया गुजरती है जो की बच्चों की आबास सुनकर रुख जाती है ये आबास कैसी है ये बच्चों की रोने की आबास कहां से आ रही है मुझे देखना होगा फिर चिडिया इदर उदर देखती हैं तो उसे रानू का घर दिख जाता है और वो वहाँ आ जाती है ये अबाज इसका मतलब इस घर से बच्चो की आ रही थी चलो मैं दरवाजा खुल वाती हूँ बच्चो बच्चो दरवाजा खोलो बच्चे जब ये आबास सुनते हैं तो उन्हें लगता है कि मम्मा आ गई इसलिए वो खोशी से दरवाजा खोल देते हैं ये क्या आप तो हमारी मम्मा नहीं हो हमारी मम्मा कहा है मैं तुमारी मम्मा नहीं हूँ बच्चों वो कहना मैंने तुमारी रोने की अबास सुनी तो मैं यहां आ गई चिडिया की जब बच्चे ये बास सुनते हैं तो वो फिर से रोन लग जाते हैं तब गुडिया कहती है ममा आप कहां हो कब आओगी ममा हमें बहुत भूझ लगी है ममा आप चल्दी आजाओ सायद इन बच्चों की ममा अभी तक भोजन लेकर नई आया यह भूझ किया मैं ऐसा करती हूँ मेरे पास जो भोजन है मैं इन्हें खिला देती हूँ बच्चो देखो मेरे पास मीटा सेब है आप से उसे जल्दी से खालो फिर वो बच्चे जब ये देखते हैं तो वो सेब को खा लेते हैं और लाडो ये देखकर खोसोती है फिर रात भी हो जाती है लेकिन रानू अब तक घर नहीं आई थी तब वो लाडू चड़िया कहती है रात हो गई है परन्तु अभी तक इन बच्चों की ममा घर नहीं आई है मैं इने अकेले छोड़ कर भी नहीं जा सकती हूँ कहीं कोई जालिम दुष्ट पच्ची ने खाना जाए फिर वो चड़िया उन बच्चों के पास ही रुपती है वो उनके लिए भोजन लाती और उन्हें अपने पंकों से खिलाती एक दिन दुष्ट कालू कवा रानू के बच्चों को खाने के बारे में सोचता है कुछ दिन से रानू चड़िया दिखाई नहीं दे रही है कहीं वो अपने बच्चों को लेकर कहीं दूर तो नहीं चली गई मुझे उसके घर जाकर पता लगाना होगा फिर कालू कवा रानू के घर के पास आकर देखता है तो वो देखता है कि रानू के साथो बच्चों तो बाहर खेल रहे थे वो रानुचडिया कहीं नहीं गई इसके बच्चे तो यहां खेल रहे हैं और अकेले हैं मैं ऐसा करता हूँ आज इन बच्चों को खाई जाता हूँ अरे वा वा आज तो मुझे मचा ही आ जाएगा और बड़े दिनों बाद आज मेरी इच्चा पूरी होगी अब मैं इन बच्चों को जल्दी से खा लेता हूँ ये कहकर वो कालू कवव एक बच्ची को अपने मुँ में फसा लेता है वो उसे खानी बालता तब ही वहाँ लाड़ो चड़िया भोचन लेकर आ जाती है ओय तुष्ट कालू कवव चुप चप इस बच्ची को छोड़ दे और यहां से भाग जा नहीं तो तेरी खेड नहीं वो कालू कवव तो डर कर वहां से भाग जाता है और वो सीधा अपने घौसले में आता है और कहता है मैं आज तो बच गया उस चड़िया से अगर मैं थोड़ी पहले चला जाता तो उसके साथो बच्चों को खाई जाता तब यू उस कालू कवव को समझाता है कि वो रानू चड़िया तो नहीं थी फिर वो कौन थी जो रानू के बच्चों को बचा रही थी मैं चिडिया के पास में अपना घौंसला बना लेता हूँ और फिर पता लगाता हूँ कि आखिर बात क्या है मेरे प्यारे बच्चों तुम घर से बाहर ना जाना और किसी के लिए दर्वाजा भी मत खोलना ठीक है मम्मा हम किसी के लिए दर्वाजा नहीं खोलेंगे और घड़ से बाहर भी नहीं जाएंगे वो कालू कवा अपने घौंसले में छिपा बैटा ये सब सुन रहाता तब वो कहता है हाँ अब आया मुझे समझ मैं इसका मतलब वो रानु चिडिया इस जंगल में नहीं है और ये अंजान चिडिया इन बच्चों का ध्यान रख रही है अब तो इन बच्चों को मुझसे कोई नहीं बचा सकता है फिर सुबा हो जाती है और लाडो चडिया अपने बच्चों से कहती है बच्चों मैं भोजन लेने जा रही हूँ और तुम दर्वाजा मत कोलना मैं तुम्हें आबास दूंगी कि उडिया चडिया दर्वाजा कोलो तब ही तुम दर्वाजा कोलना अपना ध्यान रखना ठीक है ममा हम तब ही दर्वाजा खोलेंगे जब आप बोलोगी तब तक हम दर्वाजा नहीं खोलेंगे फिर बो लाडो ऐसे बच्चों को समझा कर भोजन लेने चली जाती है और कालू कवा अपने घौंसले में बैटा उसे जाती हुए देख लेता है चली गई बोच्डिया तो चली गई भोजन लेने अम मैं जाता हूँ बच्चों के पास ये कहकर कालू कवा जड़ से दर्वाजे के पास आ जाता है और बच्चों को दर्वाजा खोलने के लिए कहता है बच्चों बच्चों दर्वाजा खोलो मैं आपका कालू मामा हूँ वो कालू मामा ममा ने दर्वाजा खोलने के लिए मना किया है हम दर्वाजा नहीं खोलेंगे आरे बच्चो मैं तो आपका कालू मामा हूँ और आपके लिए धेर सारी खाने की चीजे भी लाया हूँ तो आप जल्दी से दर्वाजा खोल दो ये सुनकर तो कालू कव्य को गुस्सा आता है और वो अपने मन में सोचता है ये बच्चे ऐसे दर्वाजा नहीं खोलेंगे मुझे कुछ करना होगा हाँ मैं ऐसा करता हूँ जो चड़िया यहां रह रहे है उसकी आबाज में बोलता हूँ फिर ये दर्वाजा जरूर खोल देंगे मेरे प्यारे बच्चों दर्वाजा खोलो मैं भोजन लेकर आ गई हूँ नई नई आप हमारी मम्मा नईयों हम दर्वाजा नहीं खोलेंगे बो कानु कवा गेहरी सोच में पर जाता है कि ये बच्चे दर्वाजा क्यों ने खोल रहे हैं तब उसके दिमाग में एक आइडिया आता है हाँ हाँ दर्वाजा खुलवाने के लिए मुझे याद आ गया अगर मैं राणू चडिया की अबाज में दर्वाजा खुल बाऊंगा तो बच्चे दर्वाजा जरूर खोल देंगे वो कालू कवा रानू की अबाज निकालनी बालाता तब उसे लाडू चडिया आत्वी दिखाई दे जाती है तब वो वहाँ से भाग जाता है और लाडू चडिया आकर दर्वाजा खुल वाती है गुडिया बेटी दर्वाजा खोलो मैं लाडू चडिया हूँ लाडो का नाम सुनते गुडिया जट से दरवाजा खोल देती है और फिर वो अपने बच्चों को भोजन खाने के लिए देती है तब वो कहती है ये कालू का वो इन बच्चों को खाने के लिए इन पर नचर रख रहा है मुझे इसका कुछ तो करना ही होगा अगर मैंने इसका कुछ ने किया तो एक दिन ये इन बच्चों को खाई जाएगा फिर लाडो च्डिया भोजन लेने चली जाती है तब कालू का वो उसके दरवाजे पर आ जाता है और इस बार वो रानू की आबास निकालता है बच्चों मैं आ गई हूँ आपकी रानू मा जल्दी से दरवाजे खोलो फिर बच्चे अपनी रानू मा की आबास सुनकर दरवाजे खोल देते हैं कालू का वो खोसो का अंदर आता है और कहता है बाप प्यारे बच्चों तुमने अपनी मा का नाम सुनते दरवाजे खोल दिया चलो अम मेरा भोजन बनने के लिए तैयार हो जाओ वो कालू कवा ऐसे कही रहा था कि तब भी वहाँ लाड़ो आ जाती है जिसे देखकर वो कालू कहता है चिडिया चिडिया तुम यहां कैसे तुम तो भोजन लेने गई थी ना मुझे पता चल गया था कि तु ऐसा ही कुछ करेगा इसलिए मैं तुझे दिखाने के लिए भोजन लेने के बहाने बाहर गई थी और जैसी तु अंदर आया मैं तेरे पीछे आ गई क्योंकि मुझे तुझे सबक सिखाना है ना ये कहकर वो चिडिया कव्वे की खूब पिटाई करती है और उसे मार-मार कर वहां से भगा देती है फिर इस तरह वो उन सातों बच्चों के साथ खुसी-खुसी रहने लगती है दोस्तो ये तियाच की कहानी और हाँ दोस्तो इस कहानी से ये सीख मिलती है कि हमें कभी किसी की बातों मैं नहीं आना चाहिए और हाँ दोस्तो आज का सबाल ये है कि रानुच्डिया की कितने बच्चे हुए थे अगर आपको पता है तो कॉमेंट वाक्स में लिखकर जरूर बताएं और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को कर दो सबस्क्राइब और हमारी वीडियो को कर दो लाइक और हाँ दोस्तो घंटी बजाना ना बूलना ताकि नई वीडियो आपके फन की स्क्रीन पर हो मिलती हो मैं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।